नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal, certified financial planner, और आज एक बार फिर मैं लेकर आया हूं आपके कुछ सवालों के जवाब। तो शुरू करते हैं कार्यक्रम, लेते हैं एक एक करके सभी सवाल। पहला सवाल जो मैं ले रहा हूं ये पूछा है आरिफ अली ने। आरिफ कुछ Mutual Fund schemes में एसआईपी के जरिए निवेश कर रहे हैं और पिछले एक साल से उन्होंने ये एसआईपी शुरू की हुई है। आरिफ अली के पास Mirae Asset large cap fund है जिसमें वो दो हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करते हैं। Canara Robeco flexi cap fund में two thousand per month, DSP mid cap fund में two thousand rupees per month, Axis small cap fund में भी इन्वेस्ट कर रहे हैं, कितना कर रहे हैं वो यहाँ पर मेंशन नहीं किया है। और Mirae Asset emerging blue chip fund में 2500 पर मंथ की एसआईपी चल रही है। आरिफ जानना चाहते हैं कि 22 साल के बाद उन्हें यदि टू करोड़ फिफ्टी लाख रुपीस यानी कि ढाई करोड़ रुपए इकट्ठा करने हो तो क्या ये हो पाएगा? और साथ ही वो जानना चाहते हैं कि आ, उनके पास जो डीएसपी मिड कैप फंड है क्या उन्हें उस स्कीम से किसी दूसरी स्कीम में स्विच करना चाहिए क्योंकि वो डीएसपी मिड कैप फंड की परफॉर्मेंस से सेटिस्फाइड नहीं है। आरिफ जी, अगर आप 22 साल में ढाई करोड़ रुपए इकट्ठा करना चाहते हैं तो यदि हम 12 परसेंट की कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ एज्यूम करें तो ऐसे में आपको ten thousand rupees per month invest करने चाहिए। और मेरे हिसाब से इस वक्त आप करीब करीब इतना अमाउंट इन्वेस्ट कर रहे हैं क्योंकि एक्सिस स्मॉल कैप फंड में आप कितना इन्वेस्ट कर रहे हैं वो आपने मेंशन नहीं किया है, तो इसके लिए मुझे एग्जैक्ट अमाउंट नहीं पता है, लेकिन जो मैं यहाँ पर कैलकुलेट कर रहा हूँ उस हिसाब से टेन थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ यदि आप इन्वेस्ट करते हैं और इस investment को हर साल टेन परसेंट से बढ़ाते जाते हैं तो यदि जैसा मैंने कहा कि ट्वेल्व परसेंट का सी ए जी आर हम एज्यूम कर रहे हैं तो आप 22 साल में ढाई करोड़ रुपए इकट्ठा कर सकते हैं। जहां तक स्कीम्स का सवाल है, आपके पास सभी कैटेगरीज में स्कीम्स हैं, लेकिन यदि हम बात करें डीएसपी मिड कैप फंड की तो डेफिनेटली इसकी परफॉर्मेंस पिछले कुछ समय से अच्छी नहीं रही है और मुझे ऐसा लगता है कि आपको इस स्कीम से किसी दूसरी स्कीम में स्विच कर लेना चाहिए जैसा आप जानना चाहते हैं। और ऐसे में Motilal Oswal mid cap thirty fund या PGIM India mid cap opportunities fund, इन स्कीम्स को कंसिडर किया जा सकता है। और साथ ही आपने कोटक मिड कैप फंड का भी जिक्र किया है, कोटक इमर्जिंग इक्विटी फंड का, तो मेरे हिसाब से वो भी एक अच्छा मिड कैप फंड है। अब बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है मोहित यादव ने। मोहित जानना चाहते हैं कि 30 साल के बाद रिटायरमेंट के लिए क्या 3 करोड़ रुपए सफिशिएंट रहेंगे? मोहित, इस क्वेश्चन का इस तरह से उत्तर देना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि भविष्य में आपको कितने पैसे की ज़रूरत पड़ेगी ये इस बात पर निर्भर करता है कि आपका लाइफस्टाइल कैसा है, आप अभी कितना खर्च करते हैं, ताकि इन्फ्लेशन को ध्यान रखते हुए ये कैलकुलेट किया जा सके कि सेम लाइफस्टाइल मेंटेन करने के लिए भविष्य में कितने पैसों की ज़रूरत पड़ सकती है। मोहित, यदि हम सिक्स परसेंट का इन्फ्लेशन यानी कि महँगाई दर कंसिडर करें तो 30 साल के बाद तीन करोड़ रुपए आज के लगभग बावन लाख रुपए के आसपास होंगे। तो मेरे हिसाब से बावन लाख रुपए रिटायरमेंट के लिए काफ़ी नहीं होते हैं, इसलिए किसी भी व्यक्ति को जब फ्यूचर में रिटायरमेंट प्लानिंग की बात करनी हो तो और ज़्यादा राशि के बारे में सोचना चाहिए। लेकिन यदि मैं ये भी मान के चलूँ कि आपको तीन करोड़ रुपए इकट्ठा करने हैं तीस साल में, तो आपके पास क्योंकि टाइम काफ़ी बड़ा है, तो ऐसे में यदि आप चार हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करते हैं फर्स्ट ईयर में और इस investment अमाउंट को टेन परसेंट से हर साल बढ़ाते जाते हैं और हम ये एज्यूम करें, ये मानकर चलें कि आपको आपकी investment पर बारह परसेंट का कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ रेट मिल पाएगा, तो ऐसे में आप तीस साल में तीन करोड़ रुपए जुटा सकते हैं। तो यदि आप तीन करोड़ से ज़्यादा इकट्ठा करना चाहते हैं तो आप चार हज़ार रुपये से ज़्यादा इन्वेस्ट करें इस साल में हर महीने, और फिर आप हर साल इस अमाउंट को और बढ़ाते रहें, तो मुझे उम्मीद है कि आप अपने रिटायरमेंट के लिए एक अच्छी खासी राशि इकट्ठा कर सकते हैं। और आपने बताया कि आपकी इनकम फोर्टी थाउजेंड पर मंथ है, तो मेरी राय ये है कि हर व्यक्ति को अपनी इनकम का करीब 25-30% तो सेव करके इन्वेस्ट करना ही चाहिए। तो मुझे लगता है कि आपके लिए ये सब करना संभव हो पाएगा। और अब लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है गुरु प्रसाद जी ने। गुरु प्रसाद जी का सवाल यह है कि उनके पास तीन Mutual Fund schemes हैं, इसमें उन्होंने इन्वेस्ट किया हुआ है और ये रेगुलर प्लान है। अब गुरु प्रसाद चाहते हैं कि वो रेगुलर से डायरेक्ट में स्विच करें और जानना चाहते हैं कि ऐसे में एज एन इन्वेस्टर उनकी क्या रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, उन्हें किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। गुरु प्रसाद जी, आजकल ये बहुत कॉमन हो गया है कि इन्वेस्टर्स रेगुलर प्लान से डायरेक्ट प्लान में स्विच करना चाह रहे हैं, और इसकी एक वजह यह भी है कि बहुत सारे एडवर्टीजमेंट में कहा जाता है कि आपको यहाँ पर एक परसेंट का फर्क पड़ता है आपके रिटर्न्स पर, क्योंकि यहाँ पर जो रेगुलर प्लान होते हैं उनमें डिस्ट्रीब्यूटर का कमीशन इन्वॉल्व होता है। इसमें कोई शक नहीं है कि Mutual Funds के रेगुलर प्लान में डिस्ट्रीब्यूटर्स का कमीशन इन्वॉल्व होता है, लेकिन ये डिपेंड करता है कि किस कैटेगरी की स्कीम में इन्वेस्ट किया जा रहा है।
हर कैटेगरी पर वन परसेंट का ब्रोकरेज डिस्ट्रीब्यूटर को नहीं मिलता है। कुछ schemes में तो ये बहुत ही कम होता है, लेकिन ये बात सच है कि रेगुलर प्लान और डायरेक्ट प्लान के एक्सपेंस रेशियो में थोड़ा सा फर्क जरूर होता है। तो यदि आपको ऐसा लगता है कि आपको Mutual Fund schemes के बारे में अच्छी जानकारी है और आपको साथ ही किसी सर्विस की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Mutual Fund डिस्ट्रीब्यूटर ना सिर्फ आपको गाइड करेगा Mutual Fund schemes के बारे में, बल्कि ट्रांजैक्शन में भी आपकी मदद कर सकता है। तो यदि इस तरह की सर्विस की आपको ज़रूरत नहीं है तो आप बेशक रेगुलर फंड से डायरेक्ट फंड में स्विच करने पर विचार कर सकते हैं। साथ ही एक और भी इंपॉर्टेंट बात है, वो है कि जो आपका डिस्ट्रीब्यूटर होता है वो कई बार आपको समय-समय पर आई मीन गाइड करता है। कई बार इंपल्सिव डिसीजन ले लिए जाते हैं। मान लीजिए कि आपने Mutual Fund स्कीम में इन्वेस्ट किया और मार्केट में तेज गिरावट देखी गई, तो ऐसे में एज एन इन्वेस्टर आपका मन करता है कि यहाँ से एग्जिट कर दिया जाए, लेकिन हो सकता है कि वो डिसीजन सही ना हो। तो यदि आपका कोई डिस्ट्रीब्यूटर है तो ऐसे में आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर से बात करते हैं और हो सकता है कि वो आपको सही से गाइड करे और डिसीजन लेने में आपकी मदद करे। लेकिन यदि आपका कोई डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है तो ऐसे में हो सकता है कि आप जो निर्णय ले रहे हैं वो शायद सही ना हो, लेकिन आप एक इंपल्सिव डिसीजन ले लें जिसके बारे में बाद में आपको शायद अफसोस भी हो सकता है। तो जैसा मैंने कहा, एक तो नॉलेज, दूसरा जो रीजन है वो है सर्विस, और थर्ड है इमोशनल बायसेस, जो काफ़ी हद तक Mutual Fund या किसी भी investment में आपके जो डिसीजन लेने की क्षमता है उस पर असर डालते हैं। तो यदि आपको इन सब बातों की आ, कोई फिक्र नहीं है या आपको कोई हेल्प नहीं चाहिए इन मामलों में, तो ऐसे में आप बेशक रेगुलर प्लान से डायरेक्ट प्लान में स्विच कर सकते हैं। और अब बढ़ते हैं आगे, लेते अगला सवाल जो पूछा है दिनेश कुमार ने। दिनेश कुमार ने बताया कि उनकी उम्र 35 साल है और उन्होंने टाटा डिजिटल इंडिया फंड में पचास हजार रुपये लमसम में इन्वेस्ट किए हुए हैं और साथ ही पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में भी fifty thousand rupees lump sum invest किए हुए हैं। अब दिनेश हर महीने फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की एसआईपी करना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि किन फंड्स में उन्हें एसआईपी शुरू करनी चाहिए। पाँच साल में छः लाख रुपए और पंद्रह साल में सिक्सटी लाख रुपीज़ का दिनेश जी का टारगेट है। दिनेश, जहाँ तक फाइव इयर्स का आपका जो टारगेट है कि आपको यहाँ पर फाइव इयर्स में सिक्स लाख रुपीज़ इकट्ठा करने हैं, उसके लिए मैं आपको सजेशन दूँगा कि आपको एक डायनेमिक एसेट एलोकेशन फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए और यहाँ पर ICICI Prudential balance advantage fund एक सही चॉइस हो सकती है। उसमें आप 3000 पर मंथ की एसआईपी कर दें और साथ ही आप एक इंडेक्स फंड को भी कंसिडर करें, यानी कि लार्ज कैप इंडेक्स फंड, और यहाँ पर Axis Nifty hundred index fund एक सही चॉइस हो सकती है। और इंडेक्स फंड्स पैसिव फंड्स होते हैं, तो चाहे आप Axis Nifty hundred index fund में इन्वेस्ट कर रहे हो या किसी दूसरे hundred Nifty hundred index fund में इन्वेस्ट करें, आपके रिटर्न्स ऑलमोस्ट सेम ही रहेंगे। तो आप एक निफ्टी हंड्रेड इंडेक्स फंड को कंसिडर कर सकते हैं और उसमें भी आप थ्री थाउजेंड पर मंथ की एसआईपी करें तो सिक्स थाउजेंड पर मंथ की एसआईपी आपकी यहाँ पर दो स्कीमें हो जाएगी और नौ हजार रुपये जो आपके पास बाकी बचे हैं उसके लिए मैं आपको सलाह दूँगा कि आप एक मल्टी कैप फंड सेलेक्ट करें। मल्टी कैप में क्वांट एक्टिव फंड या Nippon India multi cap fund consider किया जा सकता है। साथ ही एक large and mid cap fund, ICICI Prudential large and mid cap fund मेरे हिसाब से एक सही चॉइस होगी और एक फ्लेक्सी कैप फंड आप ऐड कर लें। फ्लेक्सी कैप फंड की कैटेगरी में PGIM India flexi cap fund या Canara Robeco flexi cap fund को कंसिडर किया जा सकता है। तो इस हिसाब से आपके पास एक लार्ज कैप फंड होगा, एक बैलेंस एडवांटेज फंड होगा, एक मल्टी कैप फंड, एक फ्लेक्सी कैप फंड और साथ में एक large and mid cap fund भी लेने की मैंने आपको सलाह दी है। और आप अपने निवेश की राशि को हर साल बढ़ाते रहें ताकि आप अपने जो लक्ष्य हैं उन्हें हासिल कर सकें। और अब लेते हैं आज का आखिरी सवाल जो पूछा है डॉक्टर संदीप निगम जी ने। संदीप जी का सवाल यह है कि क्या हाइब्रिड आर्बिट्राज फंड में इन्वेस्ट करना सही रहेगा चार से पाँच साल के नज़रिए से as compare to NPS tier two, जहाँ पर वो आ, बात कर रहे हैं ऑटो चॉइस की। संदीप जी, आप यदि चार पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो पहली बात तो डेफिनेटली मेरे हिसाब से Mutual Funds में आपके पास कई चॉइसेस हैं, तो एनपीएस टीयर टू स्कीम में इन्वेस्ट करने के बजाय Mutual Funds में इन्वेस्ट करना बेहतर होगा, लेकिन आर्बिट्राज फंड में नहीं। आर्बिट्राज फंड्स को मेरे हिसाब से आप कैश इक्विवेलेंट समझिए, तो शॉर्ट टर्म के लिए यदि पैसा पार्क करना हो तो वहाँ पर आर्बिट्राज फंड्स कंसिडर किए जा सकते हैं, लेकिन यदि आपका नजरिया चार से पाँच साल का है तो ऐसे में आपके पास दूसरी चॉइसेस हैं। मेरे हिसाब से तो एक balance advantage fund four to five years के investment होराइजन के हिसाब से सही चॉइस होगी, लेकिन यदि आपको बैलेंस एडवांटेज फंड में ना करना हो तो फिर आप एक कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड कंसिडर कर सकते हैं। कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड में जो इक्विटी एलोकेशन है वो 10 टू 25 परसेंट होता है और ऐसे में ICICI Prudential regular savings fund या एसबीआई कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड ये कंसिडर किए जा सकते हैं। और यदि आप थोड़ा सा जो इक्विटी का रिस्क है, वॉलेटिलिटी है, उसे समझते हैं तो मेरे हिसाब से ICICI Prudential balance advantage fund जो कि एक डायनेमिक एसेट एलोकेशन फंड है, वो भी कंसिडर किया जा सकता है। तो चार पाँच साल के नज़रिए से आप आर्बिट्राज फंड में इन्वेस्ट ना करें, उसके बजाय आप किसी कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड या फिर बैलेंस एडवांटेज फंड को कंसिडर कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है जो जानकारी मैंने आपके साथ शेयर की वो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। साथ ही आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में आप पोस्ट कर सकते हैं। और आपने यदि हमारा youtube channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिए। Thank you. जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।